हेलो गाइस, जय हिंद, नमस्कार। मेरा नाम है अमनदीप और आप सभी का स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल पर। और गाइस आज की जो वीडियो है इसके अंदर हम बात करने वाले हैं best printer under ten thousand. इससे पहले वाली वीडियो जो थी उसके अंदर हमने पाँच हज़ार से नीचे के printers की बात करी थी और उसके अंदर जितने भी हमारे से बेस्ट पिक हो सकती थी वो हमने ली, पूरी डिटेल्स आपको बताई हैं। उसका लिंक मैं आपको आई बटन में दे रहा हूँ, डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, आप उसको जाकर देख सकते हैं। आज हम दस हज़ार से नीचे की बात करेंगे, नेक्स्ट वीडियो में पंद्रह हज़ार, उसके बाद बीस हज़ार के printer की बात करेंगे, ठीक है। तो देखिए आज का अगर आपका बजट पंद्रह हज़ार रहने वाला है तो यहाँ पर मैंने बेस्ट अपनी पांच चॉइस पूरी मेहनत करके फिर मैंने तैयार करी है, तो इसको आप देखना, पूरी डिटेल्स से बात करेंगे। तो गाइस देखिए जो हमारा मिनिमम क्राइटेरिया की अगर हम बात करें तो यहाँ पर अगर प्रिंट ऑप्शन की बात करें तो लेजर जेट, इंकजेट होने चाहिए। उसके अलावा सिंगल फंक्शनल और ऑल इन वन दोनों printers हमने लिए हैं। उसके अलावा पेपर साइज़ की बात करें तो minimum A four size, connectivity option की बात करें तो यूएसबी और प्रिंट की बात करें तो कॉस्ट प्राइस और ड्यूटी साइकिल को हम डिस्कस करने वाले हैं। अब बात कर लेते हैं गाइज हम यहाँ पर जो हमारी लिस्ट है अंडर टेन थाउजेंड के printers की उनकी, तो यहाँ पर हमने कैनन, ब्रदर और एच पी के तीन सिंगल फंक्शनल printer लिए हैं, तीनों लेजर printer है। उसके अलावा दो लिए हैं हमने यहाँ पर Inkjet Printer और दोनों ऑल इन वन है। देखिए हमने यहाँ पर लेजर जो printers लिए हैं उनमें एक भी हमने यहाँ पर ऑल इन वन नहीं लिया है, क्योंकि दस हज़ार की प्राइस से नीचे अगर आप लेजर printer बाई करना चाहेंगे ऑल इन वन फंक्शंस के साथ में तो आपको या तो कॉस्ट बहुत ज़्यादा हैवी आने वाली है प्रिंट पर पेज प्रिंट की, या फिर स्पीड बहुत स्लो आने वाली है, जो कि मुझे एक अच्छी सजेशन नहीं लगा। उससे अच्छा है यहाँ पर हम इंक टैंक printer ले लें, आपको कॉस्ट भी कम आने वाली है और आपको स्पीड भी ठीक ठाक मिल जानी है जो कि लेजर जेट में मिलने वाली है। तो यहाँ पर आप अगर दस हज़ार से नीचे ऑल इन वन printer चाहते हैं तो आप इंक टैंक देख लो, और अगर आप सिर्फ फोटोकॉपी वगैरह या फिर प्रिंट के ऊपर जोर देना चाहते हैं तो आप लेजर जेट देख लो। तो चलो अब कर लेते हैं इनके वो डिस्कस। तो देखिए नंबर वन पे जो हमारा printer है वो है कैनन का laser jet short L B P उनतीस सौ बीस सिंगल फंक्शनल printer. इस printer की बात करें तो ये देखिए एक लेजर जेट printer है, सिंगल फंक्शनल printer है, ए फोर साइज तक के पेपर्स आपको प्रिंट करके दे देता है। उसके अलावा यूएसबी कनेक्टिविटी है, तीस पैसे पर पेज ओरिजिनल टोनर के साथ में कॉस्ट आने वाली है। अगर आप लोकल इंक रिफिल कराते हैं तो आपको थोड़ी और कम आ जाएगी, बाकी तीस पैसे एक अच्छी कॉस्ट है इस प्राइस रेंज के अंदर और आपको तीस पैसे की कॉस्ट यहाँ पर मिलने वाली है। उसके अलावा प्रिंट स्पीड की बात करें तो आपको बारह पेज पर मिनट आपको निकाल के देने वाला है। ड्यूटी साइकिल अगर आपकी दो सौ से आठ सौ पेज की है तो आप इस printer को ले लो, उससे अगर ज़्यादा की है तो आगे वाले printer को ध्यान में देखना। अब इसके प्राइस रेंज की बात कर लें अगर गाइज आपको एक लॉन्ग टाइम printer चाहिए और एक ऐसा printer चाहिए जो कि सिर्फ आपको नॉर्मल यूजेज और डेली यूजेज की ज़रूरत नहीं है और एक अच्छे प्राइस में चाहिए तो कैनन आपके लिए बेस्ट रहने वाला है। इसका प्राइस की बात करें तो दस हज़ार एक सौ उनचास लोवेस्ट प्राइस है, एवरेज ग्यारह हज़ार एक सौ चौवालीस रहता है। तो यहाँ पर मैंने डेढ़ सौ रुपये एक्स्ट्रा होते हुए भी इसे ऐड करा क्योंकि कैनन का जो printer आते हैं उनकी जो प्रिंट क्वालिटी है वो बहुत अच्छी आती है। ठीक है, अब नेक्स्ट है हमारे पास में ब्रदर का HL2321D single functional printer. ये भी एक मोनोक्रोम printer है, Single Function Printer है। ए फोर साइज तक के पेपर की प्रिंट कर देता है। लीगल पेपर की सेटिंग करेंगे तो वो भी आपको निकाल के दे देगा। यूएसबी कनेक्टिविटी है और सबसे अच्छी बात इसका जो टोनर कार्टेज की कॉस्ट है वो आपको सिर्फ छत्तीस पैसे आती है। कैनन का जो है वो भी आप अगर ओरिजिनल लेंगे तीस पैसे लिखते ज़रूर हैं लेकिन आपको तीस पैसे नहीं मिलने वाली है। बाकी ब्रदर के इस printer में आपको हंड्रेड परसेंट आपको छत्तीस से चालीस पैसे की कॉस्ट आएगी ओरिजिनल के साथ में। ठीक है, उसके अलावा प्रिंट स्पीड की बात करें तो तीस पेज पर मिनट आपको यहाँ पर प्रिंट स्पीड देने वाला है छत्तीस पैसे की कॉस्ट के अंदर। और अगर आपकी दो हज़ार से ऊपर की ड्यूटी साइकिल है पर मंथ की तो आप इस printer को बेझिझक ले लो गाइज। अगर आपकी पर्सनल यूज के लिए आपको एक ऐसे printer की ज़रूरत है जो आपको अच्छी खासी लिमिट में आपको पेजेस प्रिंट करके दे दे और एक अच्छी नॉर्मल और अच्छी क्वालिटी में आपको प्रिंट चाहिए पर्सनल यूज के लिए, अगर मानो आपको सिर्फ फोटोकॉपी के लिए printer चाहिए तो ब्रदर मैं आपको सजेस्ट करने वाला हूँ। उसके बाद में गाइज़ अगर इसकी प्राइस की बात करें तो आठ हज़ार की रेंज में आपको ये printer मिल जाता है। आठ हज़ार इसका लोएस्ट रेंज है। उसके अलावा अगर आठ हज़ार पाँच सौ उनहत्तर इसका एवरेज प्राइस रहता है। ग्राफ ऊपर नीचे होता रहता है, उसकी कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं होती है। अगर सेल आती है तो ये आठ हज़ार तक आ जाता है, नहीं साढ़े आठ तक मिल जाता है। ठीक है, तो पाँच सौ रुपये का ही अंतर है। तो आप इसे अगर पर्सनल यूज के लिए लेना चाहें तो एक अच्छा रिकमेंडेशन है। उसके बाद में गाइस नेक्स्ट हमारे पास में एचपी का लेजर जेट एम सत्रह ए Single Function Printer. ये भी एक लेजर जेट printer है, Single Function Printer है, ए फोर साइज तक के पेपर प्रिंट कर देता है, यूएसबी printer है। एक पॉइंट चार पैसे ओरिजिनल के साथ में पेज पर पेज आपको कॉस्ट आती है अगर ओरिजिनल इसका यूज करें। बाकी एचपी के अंदर आप लोकल इंक डालो, रफ एंड टफ यूज करो, सबसे अच्छी चीज़ है। यानी आपको किसी दुकान या ऑफिस के लिए printer लेना है जिसके अंदर आपको मेंटेनेंस से नहीं डर सकते, आपको अनलिमिटेड प्रिंट्स निकालने हैं, तो आप इस printer को ले लो बेझिझक। प्रिंट स्पीड भी आपको बीस पेज पर मिनट के आसपास की मिल जाती है, जो कि ठीक ठाक है दस हज़ार की रेंज के अंदर। तो गाइस अगर आपको ज़्यादा क्वांटिटी में पेज प्रिंट करने हैं और आपको मतलब रफ एंड टफ यूज करना है तो आप एचपी ले लो, बेस्ट चीज़ है। इसीलिए मैंने एचपी का printer यहाँ शामिल किया है।
उसके बाद में अगर इसकी प्राइस की बात करें तो सात हज़ार रुपये के अंदर आपको मिल जाता है लोएस्ट प्राइस इसका, और एवरेज प्राइस इसका आठ हज़ार दो सौ तैंतीस रुपये रहता है, जो कि आप आराम से अपने हिसाब से देख लो। लगभग आपको डेढ़ हज़ार रुपये, बारह सौ रुपये के आसपास का ऊपर नीचे का मिल जाएगा, सेल वगैरह के ध्यान में देख के आप ले सकते हैं। तो गाइज़ हमारा नेक्स्ट printer है एप्सॉन का इंक टैंक एल तीन सौ दस सिंगल फंक्शनल printer. ये भी एक सिंगल फंक्शनल printer है, ink tank printer है। इसमें देखिए मैंने ऑल इन वन नहीं लिया, बाई मिस्टेक यहाँ पर मैंने ऑल इन वन लिख भी दिया, लेकिन ये एक ऑल इन वन printer नहीं है, सिंगल फंक्शनल printer है। लेकिन इसकी जो इमेज क्वालिटी है और जो प्रिंट कॉस्ट है वो बहुत ही अलग है, मतलब इतनी कम कॉस्ट के अंदर आपको इतनी अच्छी जो है प्रिंट क्वालिटी दे रहा है, इसलिए मैंने इस printer को यहाँ पर लिया। ये देखिए एक आठ पैसे के अंदर आपको ब्लैक एंड वाइट प्रिंट दे देता है और बीस पैसे में आपको यहाँ पर कलर प्रिंट दे देता है। उसके अलावा प्रिंट स्पीड की बात करें तो यहाँ पर तैंतीस पेज आपको पर मिनट ये ब्लैक एंड वाइट के निकाल के दे रहा है, जो कि एक लेज़र जेट printer भी आपको नहीं निकाल के दे रहा होगा। उसके अलावा इसकी कलर में भी आपको पंद्रह पेज पर मिनट ये निकाल के दे देता है। ड्यूटी साइकिल हज़ार पेज के आसपास में अगर आपकी है तो आप इसे ले लो गाइज, बहुत ही अच्छी चीज़ है। आपको अगर कोई मतलब स्टूडेंट है या फिर आपको कुछ मतलब ऐसा चीज़ करनी है जो कलर के अंदर आपको चाहिए तो आप इसे ले सकते हो। और प्राइस की बात करें तो सात हज़ार दो सौ पैंतालीस रुपये इसका लोएस्ट प्राइस रहा है आज तक, और इसका एवरेज प्राइस बानवे सौ सतहत्तर रुपये के आसपास रहता है। यानी इसका प्राइस में भी इतना डिफरेंस आ जाता है गाइस, आपको आठ साढ़े आठ के अंदर आप, आपको ये printer मिल रहा है तो एक अच्छी आपकी डील रहने वाली है। ठीक है, तो नेक्स्ट printer हमारे पास में है एचपी का इंक टैंक तीन सौ दस कलर printer. ये एक ink tank printer है, ऑल इन वन printer है, ए फोर साइज़ तक सपोर्ट करता है। दस पैसे के आसपास में इसकी कॉस्ट आती है, बीस पैसे कलर की कॉस्ट आती है, और प्रिंट स्पीड उन्नीस ब्लैक एंड वाइट और जो है बीस आपको कलर के निकाल के दे रहा है। और ड्यूटी साइकिल की बात करें तो हज़ार पेजेस के आसपास यहाँ पर आपको मिलती है, जो कि सेम सी चीज़ है। बाकी अगर बात करूँ तो ब्लैक एंड वाइट पे उन्नीस आपको निकाल कर दे देगा गाइस, कलर के अंदर आपको उन्नीस नहीं मुश्किल से दस बारह पेजेस निकाल के देगा। ये तो कंपनी ने लिखा है तो मैंने यहाँ पर लिख दिया है। ठीक है, तो बस यही चीज़ है। एचपी को अगर आप लें तो सिर्फ़ और सिर्फ इसलिए ले सकते हैं क्योंकि एक अच्छी ब्रांड है और नाम है कंपनी का थोड़ा। बाकी ink tank printer में आप एप्सॉन की तरफ जाएं तो बेस्ट रहता है। ठीक है, आप कमेंट करना बेझिझक, अगर आपको कोई और ऑप्शन चाहिए एप्सॉन के अंदर तो वह वो भी दे दूंगा आपकी, सिर्फ अपनी ज़रूरत बता दीजिएगा। ठीक है, उसके बाद में इसका प्राइस की बात करें तो बानवे सौ निन्यानवे रुपये के आसपास में इसका लोएस्ट प्राइस है, एवरेज दस हज़ार अठहत्तर रुपये के आसपास में इसका रहने वाला है। ठीक है, तो गाइस बस आज की वीडियो में इतना ही है। आपको मैंने पांच ऑप्शंस दिए हैं, इनमें से कोई एक आप सेलेक्ट कर सकते हैं बेझिझक। जितना हो सकता था मैंने आपको पूरा यहाँ पर पूरी तरीके से रिसर्च करके फिर बताया है। तो फिर बस आपको कोई फिर भी कंफ्यूजन रहता है आप कमेंट करना, आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रही वीडियो को लाइक करके ज़रूर जाना गाइज, और अपना सवाल या सुझाव ज़रूर कमेंट करके जाना। तो गाइज मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।